अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसी हैं आप सब बहनें? तो आप I hope आपने हदीस पाक याद करनी स्टार्ट कर दी होगी और जो आपको आज ये जो दुआ सेंड की गई है इसको भी आपने अब लर्न करना स्टार्ट कर दिया होगा और इसके मायनों को भी याद करिएगा और याद करने के बाद आप इसे नोट डाउन भी करिएगा तो ज़्यादा अच्छे से जो है वो चीज़ें जो हैं वो रिटेन रहती हैं अगर हमारे माइंड में, अगर हम उन्हें लिख भी लें तो। तो अगर आप चाहें तो आप इसे लिख भी सकते हैं। अच्छा, एक चीज़ आप लोगों से ये आ, मुझे छोटी सी रिक्वेस्ट करनी थी कि जो भी नोट्स आप बना रहे हैं, अगर आप दुआओं को लिख रहे हैं और हदीस पाक को भी लिख रहे हैं तो कोशिश ये करिएगा कि आप जिस नोटबुक में लिख रहे हैं उस नोटबुक का भी अदब होता है, क्योंकि इल्म बिना अदब के हासिल नहीं होता। तो उस नोटबुक की का भी अदब करिएगा। अदब मतलब रिस्पेक्ट करिएगा। उसको ऐसे ही कहीं भी मत टेबल पर डाल के रखिएगा, उसको बहुत ही संभाल के बुक शेल्फ़ में या किसी ऊंची जगह पे या जहाँ मतलब उसके ऊपर कोई चीज़ मत रखिएगा, उसको रिस्पेक्ट दीजिएगा। आप जितनी रिस्पेक्ट देंगे, जितना अदब करेंगे, उतना ही आपको इल्म जो है वो वो मिलेगा। तो और साथ साथ जो जिस पेन से आप लिखेंगे, जो आपका कलम है, आपको कलम की भी बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करनी है, अदब करना है, क्योंकि उससे आप इतनी खूबसूरत चीज़ें, मतलब इस इस इल्म से ज़्यादा तो बढ़ के और कुछ है ही नहीं दुनिया आखिरत में। तो इस चीज़ का आपने आगाज़ किया है, एक अच्छी नीयत के साथ आगाज़ किया है। हमारी पहली हदीस शरीफ यही थी कि हमें अपने अपनी नीयत को चेक करना है, अपनी नीयत के ऊपर हमेशा चेक रखना है, क्योंकि जो हमारी नीयत होती है, हमारे जो अमाल का सारा दारोमदार हमारी नीयत पे ही होता है। तो आप जो अल्लाह के दीन को सीखने के लिए हमने जो ये कदम उठाया, हम सब ने साथ में मिल के, और हम उसकी तरफ बढ़ रहे हैं, तो हमारी इसमें नीयत यही है कि हम अल्लाह का दीन सीखें और उसके बाद आगे इसे और लोगों तक पहुँचाएँ, इसे और लोगों को भी सिखाएँ। अल्लाह पाक हमें इसके लिए कबूल फरमा लें। ये दुआ भी ज़रूर किया करिएगा और अल्लाह ताला इस सफ़र को आसान बनाए हमारे लिए। तो रिस्पेक्ट बहुत ज़रूरी है, अदब बहुत ज़रूरी है, चाहे वो आपकी बुक हो या आपका पेन हो, क्योंकि कलम क्या कलम की जो कसम है वो तो अल्लाह पाक ने कुरान पाक में भी खाई है कि नून वल कलम, वल जो होता है वो कसम के लिए यूज़ होता है, तो उसकी कसम अल्लाह पाक ने उठाई है। तो हमें कलम की भी रिस्पेक्ट करनी है, उसको भी ऐसे ही डाल के नहीं रखना है कहीं भी टेबल पर पड़ा है, बच्चे ले रहे हैं हाथ में, या हमारी नोटबुक के अंदर हमारे बच्चे जो हैं स्क्रिबलिंग कर रहे हैं, या ऐसे ही कहीं नीचे पड़ी हुई है, तो ऐसे बिल्कुल मत होने दीजिएगा, उसको बहुत संभाल के रिस्पेक्ट के साथ रखिएगा। ये हो गई एक बात। और दूसरी चीज़ ये कि कुछ सिस्टर्स ने मुझे पर्सनल मैसेज भी किया है कि उनको शायद समझ में नहीं आया एक्सप्लेनेशन, तो मैंने इसलिए मैं क्लियर करना चाहती हूँ कि जो फर्स्ट वाला टेक्स्ट है वो इंग्लिश में है और जो सेकंड वाला है उसे नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो सेकंड टेक्स्ट जो है वो रोमन में लिखा हुआ है, इंग्लिश, हिंदी, उर्दू सब मिक्स करके रोमन में है वो एक्चुअली। तो उस वो आप देख लीजिए, वो नीचे है। और सेकेंडली मैं इसका थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देती हूँ। ये जो हमारी आज की दुआ है जो आप हमको लर्न करनी है, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़ियन व रिज़्क़न तय्यबन व अमलन मुतक़ब्बला।
हम अल्लाह ताला से इस दुआ के ज़रिए तीन चीज़ें मांग रहे हैं। पहला Ilm e Nafe, दूसरा तैयब रिज़्क़, और तीसरा ऐसे अमल करने की तौफ़ीक जो अल्लाह ताला की बारगाह में कबूल है। मतलब पहली वाली चीज़ हो गई नफ़े वाला इल्म। नफ़े वाले इल्म से मतलब ये है कि ऐसी नॉलेज, ऐसा इल्म जो हमारे लिए बेनिफिशियल हो। इसका मतलब ये हुआ कि ऐसा इल्म जो हमें नफ़ा पहुंचाए, सिर्फ़ दुनिया के लिए ही नहीं, आख़िरत के लिए भी। तो इसको आप ऐसे समझ सकते हैं कि जैसे एक तालिब इल्म इल्म हासिल करने के लिए निकलता है तो हम बड़े बड़े कॉलेजेस में भी एडमिशन लेते हैं और हम बड़ी बड़ी डिग्रियाँ भी हासिल करते हैं और हम कोई डॉक्टरेट करता है, कोई पीएचडी करता है, कोई रिसर्च करता है, तो इल्म तो मिल जाता है। मेहनत करने से इल्म जो है वो मिल ही जाता है। आप लगे रहें, मेहनत करते रहें तो आपको इल्म ज़रूर हासिल होगा। लेकिन वो क्या Ilm e Nafe है, ये हमें देखना है। अब Ilm e Nafe क्या चीज़ है? ऐसा इल्म जिसमें नफ़ा हो। तो मेहनत करने से इल्म तो मिल रहा है, लेकिन नफ़ा जो है वो मेहनत से नहीं मिलता, वो मांगने से मिलता है। अल्लाह ताला से मांगिए कि अल्लाह ताला हमें नफ़े वाला इल्म दे और ऐसा इल्म दे जिससे हमें दुनिया और आख़िरत दोनों का नफ़ा मिले। तो पहली चीज़ तो ये हो गई कि अल्लाह ताला से हम सब मांगें दिल से कि अल्लाह पाक हमें नफ़े वाला इल्म दे। और दूसरी चीज़ ये होती है कि नीयत, तो इल्म हासिल करने के लिए हमारी नीयत क्या है, ये इम्पॉर्टेंट है। तो नफ़े वाला इल्म जो हुआ बेसिकली इल्म प्लस हमारी Husn e Niyyat, ये दोनों चीज़ों को मिला लीजिए तो आपका नफ़े वाला इल्म बन जाएगा। तो हमारी पहली हदीस पाक अब इस पहली दुआ के साथ हो गई ना कनेक्ट, तो पहली जो हमारी हदीस पाक है वो हर चीज़ के साथ, हमारी ज़िंदगी के हर पल के साथ कनेक्ट हो जाएगी इसी तरह। बस हमें ये ख़याल रखना है कि हमें हर वक्त अपनी नीयत के ऊपर चेक रखना है। मतलब ये सिर्फ एक असाइनमेंट वन वीक का नहीं है, ना कि ये असाइनमेंट फोर्टी वीक्स का है। ये असाइनमेंट जो है हमारा वो पूरी ज़िंदगी के लिए है। हमें पूरी ज़िंदगी अपनी नीयतों के ऊपर चेक रखना है और उसे हमेशा करेक्ट करना है, क्योंकि इंसान की फ़ितरत है कि वो कुछ टाइम के लिए चीज़ों को याद रखता है और फिर वो उसे शैतान जो है वो सब भुला देता है। तो हमें ये नहीं होने देना है इंशाअल्लाह ताला लास्ट ब्रेथ तक, मतलब जब तक हम ज़िंदा हैं इस दुनिया में, जब तक हमें अपनी नीयतों को चेक करते रहना है और उन्हें करेक्ट करते रहना है, मतलब इसी तरह से, और हम दूसरों को भी इसके बारे में बताएं, सिखाएं, पहली चीज़। दूसरा सेकंड पार्ट जो है दुआ का वो है कि हम अल्लाह पाक से तैयब रिज़्क़ मांगें। तैयब रिज़्क़ होता है पाक रिज़्क़, मतलब कि हलाल रिज़्क़। इसको दूसरे लफ्ज़ों में हम कह सकते हैं हलाल रिज़्क़ हमेशा हमें अल्लाह ताला से मांगना चाहिए और हराम रिज़्क़ से बचना चाहिए। और तीसरा पार्ट जो है दुआ का वो है अमलन मुतक़ब्बला, मतलब कि ऐसा अमल जो अल्लाह ताला के यहाँ कबूल हो। मतलब अच्छे अमाल अल्लाह ताला हमें करने की तौफ़ीक़ दें। तो इस दुआ को आप अच्छे से याद करिए, लिखिए और मैं इंशाअल्लाह अभी मैं थोड़ा सा वर्कआउट कर रही हूँ, टेलीग्राम के ऊपर एक चैनल बनाऊँगी और उसमें आप लोग चाहेंगे तो आप उसमें ऐड हो जाइएगा और वहाँ पे आप अपना जो आप लिख रहे हैं उसके स्क्रीनशॉट लेकर आप वहाँ पर पोस्ट कर सकते हैं ताकि बाकी लोग भी आपको देखकर मोटिवेट हों और वो भी अच्छे काम करने की तरफ उनके भी कदम बढ़ें। और मतलब अच्छे तो खैर काम हम सभी कर रहे हैं कि हम इल्म सीखने के लिए हम लोग सब यहाँ इकट्ठे हुए हैं, बस अल्लाह ताला हमें कबूल फ़रमा लें और यही दुआ अल्लाह पाक से मांगते रहिएगा और मेरे लिए भी ये दुआ मांगिएगा और पूरी उम्मत के लिए। जब आप ये दुआ पढ़ें और इस दुआ को याद कर लें तो हर नमाज़ के बाद आप ये दुआ ज़रूर अल्लाह ताला से मांगिएगा, इस दुआ को कबूल कराइएगा अल्लाह से। और ये और उस वक्त जब आप ये दुआ कर रहे हों उस वक्त नियत कर लीजिएगा पूरी उम्मत के लिए, तो आपको और भी ज़्यादा सवाब होगा। और चलिए इसी के साथ फिर इंशाअल्लाह ताला कल हमारी कुकिंग वीडियो होगी अपलोड, तो फिर आपसे कल मुलाकात होगी। तब तक के लिए इजाज़त, अपनी दुआओं में बहुत सारी दुआओं में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।